Hi investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग देखेंगे KABRA EXTRUSION TECHNIK के बारे में। पहले देख लेते हैं कंपनी के थोड़े बहुत हाईलाइट्स, फिर आते हैं चार्ट्स की तरफ और डिसाइड करते हैं कि यहाँ पर हम लोग को बाइंग करनी चाहिए या नहीं। तो अगर कंपनी को देखा जाए तो यहाँ पे ऐसे मशीनरीज बना रहे हैं जो कि प्लास्टिक फिल्म्स और प्लास्टिक पाइप्स जो होते हैं उसको मैन्युफैक्चरिंग करने में मदद करता है। अगर आपको लग रहा है कि प्लास्टिक इन फ्यूचर बैन होने वाला है तो वो इस तरह के प्लास्टिक से बनाते हैं जिसमें आप लोग सब्जी कैरी करते हो ग्रोसरी शॉप से। ये उस तरह की पॉलीथीन फिल्म्स हैं जिसमें दूध या घी वगैरह जो आते हैं दुकान में, जो जिसमें एफ एम सी जी वाले गुड्स जो पैक होते हैं, उन सब तरह के ये प्लास्टिक बैग्स हैं और उसका बहुत ज़्यादा ऑल्टरनेटिव फिलहाल अभी मार्केट में अवेलेबल नहीं है। कुछ बैग्स आते हैं जिसमें कपड़े वपड़े डाल के बेचे जाते हैं, वो अभी पूरी तरह से इसका ऑल्टरनेटिव नहीं है। उसके अंदर आप लोग ये सारी चीज़ें कंटेन नहीं कर सकते हो, वो ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ पे अभी देखा जाए तो इन सारी चीज़ों को ऑल्टरनेटिव इन फ्यूचर अभी तो यहाँ पे अभी मतलब कमिंग नियर फ्यूचर में तो नहीं है, अगर आता है तब की बात बाद में देखी जाएगी। फिलहाल अभी देखा जाए तो इसके अलावा ये नए बिजनेस में भी इंटर कर रहे हैं। नए बिजनेस में क्या है इनका कि ये लिथियम आयरन बैटरी पैक्स बना रहे हैं। अब वो इनके बिजनेस से बहुत ज़्यादा अलग नहीं है। तो यहाँ पे देखा जाए तो एक तरह से प्लास्टिक के अंदर ही है, प्लास्टिक का ही काम है। तो इस भी, इस बिजनेस में भी एक मतलब अच्छा खासा अपसाइड पोटेंशियल है, क्योंकि धीमे धीमे आयरन बैटरी वाली कार्स और ये सब व्हीकल्स देखा जाए तो बनाए जाएंगे मोस्टली। और कुछ टारगेट भी है within twenty fifty, fifty percent of the vehicle कुछ ईवी होने वाला था, कुछ ऐसा ही था, एग्जैक्ट फिगर याद नहीं आ रहा है, बट रफली कुछ ऐसा ही नंबर था। तो उस हिसाब से भी देखा जाए तो कंपनी के अर्निंग्स में आप लोग पोटेंशियल ग्रोथ देख सकते हो। इसीलिए यहाँ पे आप लोग को स्टॉक की पी थोड़ी सी हाई देखने को मिल रही है इंडस्ट्री की fees. Book value current price में तो इतना डिफरेंस नहीं है, बट स्टॉक की पी यहाँ पे हाई है। मेन रीजन यहाँ पे है कि इसके अर्निंग्स में काफी ज्यादा ग्रोथ एक्सपेक्ट किया जा रहा है, जो कि अभी पिछले एक दो साल में डिलीवर हुआ भी है इनफैक्ट। अब रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी देखा जाए वो थोड़ा सा लो है, यहाँ पे पंद्रह परसेंट हम आइडल मानते हैं, यहाँ पे तेरह और नौ परसेंट। डिविडेंड यील्ड ओके है, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। प्रमोटर्स होल्डिंग देखी जाए तो सिक्सटी पर, सिक्सटी परसेंट, सेल्स यहाँ पे अच्छी है, प्रॉफिट ग्रोथ अच्छी है, मार्जिन कंपनी ठीक ठाक कमा रही है। अब यहाँ पे आकर हम लोग डेट और रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी की डेट फिलहाल अभी एक सौ सात करोड़ की है और रिजर्व्स तीन सौ बीस के, मतलब वन इस टू थ्री का अच्छा खासा रेशियो उन्होंने मेंटेन करके रखा है। यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखोगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर ही ये वाला बिजनेस वैसे आया है, लिथियम आयरन बैटरी वाला, और जिसमें टेन परसेंट ये मार्केट शेयर ऑलरेडी अब एक तरह से कह सकते हैं कि कैप्चर उन्होंने कर लिया है काफ़ी कम समय के अंदर।
सेल्स देखी जाए तो 180 से 207 यहाँ पे जंप आया है, उससे पहले 105 था, उससे पहले 163 और 105 था। मतलब अगर इन अगर एक एक बंच करके देखा जाए चार चार क्वार्टर का एक साथ, तो यहाँ पे डेफिनेटली एक ग्रोथ हम लोग को देखने को मिल रही है और काफ़ी तेज़ी से देखने को मिल रही है। अगर यहाँ पे देखा जाए तो डबल डिजिट में था, फिर यहाँ पे 100 में आया और यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे 200 वाले लेवल्स पे भी आ चुका है। मतलब एक तेज़ी से ग्रोथ देखने को मिल रही है, वो चीज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 2021, 2022 और ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ के अंदर। तो इसी रीजन से अर्निंग्स ग्रोथ एक्सपेक्टेशन के साथ साथ यहाँ पे स्टॉक की पीई भी बढ़ रही है। तो थोड़ा सा प्रॉब्लम यहाँ पे देखो आ जाती है जब स्टॉक की पीई इस लेवल पर बढ़ने लगती है। अगर मार्केट्स की एक्सपेक्टेशंस को बीट नहीं कर पाती है कंपनी तो फिर थोड़ा सा प्राइस के अंदर करेक्शन होता है। और तो देखते हैं अभी तो काफ़ी नया, ज़्यादा नया है ये वाला बिजनेस, अगर अच्छा परफॉर्म करते हैं ये लोग तो थोड़ा सा यहाँ पे ये चीज़ कंटिन्यूड रह सकती है। स्टॉक अरे यहाँ पे कैश फ्लो देखोगे तो कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशन इस साल नेगेटिव रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात नहीं है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में प्रमोटर्स की होल्डिंग तीन परसेंट से बढ़ी है, एफ की होल्डिंग भी दो परसेंट से बढ़ी है क्योंकि पहले तो एक परसेंट के आसपास थी। अब डी की देखी जाए तो यहाँ पे कोई मेजर होल्डिंग नहीं है, पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे कुछ परसेंट से कम हुई है। चार्ट्स पे आएंगे तो चार्ट से पिछले बार हमने बाइंग जब की थी, इन वाले breakout भी किया था, इसको यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाया था। फिलहाल देखेंगे अभी उन्हीं वाले लेवल्स पे दोबारा हम लोग को मिल रहा है। तो सिंपल अभी करना क्या है, यहाँ से स्टॉप लॉस हटाओ अपना, स्टॉप लॉस अपडेट करके हम लोग यहाँ पे लगा सकते हैं, यहाँ पे जहाँ पे ये वाले लेवल से जहाँ पे रिटेस्ट कर रहा है फिलहाल। तो यहाँ पे बस इतना सा काम करना है। अगर नई एंट्री लेनी है तो यहाँ पे नई एंट्री भी ले सकते हो। नई एंट्री करने वाले यहाँ पे पहला टारगेट लेंगे। नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे अगर देखा जाए चार्ट वाइज तो 1102 के लेवल पे, वो कैसे ले रहे हैं हम लोग, वो लिया जा रहा है यहाँ पे। ये जो इन्वर्टेड अगर, अगर इसको देखा जाए तो एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर जैसा ही पैटर्न है ये, तो अगर उस हिसाब से देखा जाए तो वो हम लोग का टारगेट है। ऑल्दो यहाँ पे डेफिनेटली आप लोग पहले 20 से 30% टारगेट लेके स्विंग ट्रेड वाइज निकल सकते हैं। अगर लंबे पर्पज से पूछो तो स्टॉक का पी थोड़ा सा ऑलरेडी हाई है, तो बहुत सारा लंबे समय तक रखना इसको हम प्रीफर नहीं करेंगे। एक गुना दो गुना पैसा हो गया वहां से निकल के हम यहाँ से भाग जाएंगे। बस इतना सा मेरा ये ओपिनियन रहेगा, किसी भी तरह के रिकमेंडेशन नहीं है। ऐसे ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.